ओम नमः शिवाय देखू किसी ने पूछा है उनकी राशी कैप्रिकॉन है यानि मकर राशी है और एज है 34 शादी को कडिवन 5 साल होने जा रहे हैं बट अभी भी उनके बेबी से रिलेटिट कोई भी गुड नियूस उनको नहीं मिला है तो चलिए देख लेते हैं कि कब उनको उनके बेबी के तरफ से गुड नियूस मिलने वाला है प्लीज डिवाइन गाइट करें कि कब होगी उनकी बेबी बेबी के तरफ से गुड नियूस उनको कब मिलेगा चलिए देख लेते हैं देखू आपको इहां पर divine ना हैरे रखने के लिए बोल रहे हैं जादा चिंता किसी भी चीज में ना ले अपने खाने पीने पर सोने पर थोड़ा सा ध्यान दे जादा tension की वज़े से बहुत सारे problems human body में होते हैं तो जिसके वज़े से भी pregnancy में बहुत सारे complications चले आते हैं आप देख सकते हूं यहां पर कि बहुत सारे wish fulfillment की card यहां पर आ चुका है आपके baby के तरफ से good news आपको बहुत जल्द मिलने वाला है यहां पर justice भी चला आया है तो यहां पर मुझे दिख रही हैं अभी से लेकर just 8-9 महिने के बाद ही आपको आपके baby के तरफ से एक good news मिल सकता है यानि chances बहुत ज़्यादा दिख रही हैं यह जो baby होगा यह बहुत सदा lucky होने वाला है divine blessings के साथ जनम लेने वाला है तो भगबान के उपर विश्वास रखे and खुद के उपर भी